दोस्तो वेलकम टू टू ट्रीगर हिंदी न्यूज तो दोस्तो एपल से जुड़े हुई दो बहुत ही बड़ी खबरे आ रही है एक आपको बहुत ही अच्छी लगने वाली है और दूसरी बहुत ही फणी लगने वाली है तो दोस्तों आपको इस चैनल पर Science, Tech, Economy, Defense, World Relations ऐसे ही Topics पर मैं वीडियोज लाते रहता हूँ In the section of News यानि की in short आपको इन सबसे Related Topics की News यहाँ पर आपको मिलेगी रोज आपको Total तीन News मिलेगी तो दोस्तों वो Apple की क्या News है इसके लिए वीडियो को अन तक जरूर देखना और Like और Subscribe भी कर देना तो दोस्तों शुरू करते हैं पहली खबर से ये खबर थोड़ी Funny है और चाइना से जुड़ी हुई है अब चाइना का नाम आया है तो आपको पता चली गया होगा की चाइना का और Products का कैसा रिलेशन है और ये जिस चाइना में ही हुई है तो दोस्तों एक औरत ने एक Chinese वोमेन ने Apple iPhone 12 Pro Max मंगाया था और वो भी Apple की Official Website से और जब प्रोड़क्ट आई तब उनके रोंगते खड़े हो गए यानि कि उनके होश्ट ही उड़ गए क्योंकि उन्हें Apple iPhone 12 Pro Max के नाम पे दुसरा ही प्रोड़क्ट मिल गया था वो था Apple Flavored Yogurt Drink जबकि उन्होंने iPhone 12 Pro Max मंगाया था और ये कोई पहला स्केम नहीं था बलकि चाइना में ऐसे ही स्केम रोज होते रहते हैं हमारे इंडिया में एक कहावत है कि चाइनिस प्रोड़क्ट चली तो चांद तक नहीं तो शाम तक पुरी दुनिया को पताए कि चाइनिस प्रोड़क्ट कैसी होती है और ये ही चीज चाइना में ना हो तो क्या फाइदा और वैसे भी कोई product की quality low हो और बले ही वो दूसरी country में बनी हो लेकिन लोग उसे Chinese product कहते हैं क्यूंकि China को label ही लग गया है यानि की low quality product is equal to Chinese product तो दूस्तो अब दूसरी कबर के तरफ बढ़ते हैं दूसरी कबर आ रही है एपल से तो दूस्तो market में एक अफवा फैल रही है कि iPhone अपने दूसरे upcoming phone में 1TB storage रखने वाला है तो इसकी सच्चाई क्या है इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ तो दूस्तो ऐसी product पहले से एपल के पास है जिसमें 1TB storage है वो है Apple का high-end iPad pro tablet तो दूस्तो अब बहुत सारी reports आईए Apple की कि अब वो अपने upcoming phones में 1TB storage देने वाले हैं लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि iPhone 13 में 512GB storage होने वाला है वहीं पे iPhone 13 Pro में 1TB storage होगा और इसकी संभावना भी बहुत ज्यादा है क्योंकि Apple अपने हर product को बहुत ही ज्यादा improve करता है जैसे कि उसने अपने iPad Pro tablets को किया है तो इसकी संभावना बहुत ज्यादा है कि iPhone 13 या फिर iPhone 13 Pro में 1TB का storage हो सकता है क्योंकि Apple बहुत ही improve करता है अपने camera में अपने operating system में और अपने storage में और कुछ नया करता रहता है और लोगों को storage की भी बहुत ज्यादा जरूरत होती है आज के वक्त में क्योंकि आज के वक्त में 30GB, 50GB ये बहुत ही छोटी चीज हो गई है और लोगों को और भी ज्यादा storage चाहिए और Apple से ज्यादा market को और कोई जानता नहीं mobile के field में तो 90% chance है कि Apple अपने अगले iPhone phone में 1TB storage ला सकता है तो इस पर आपका क्या कहना है वो comment करके ज़रूर बताना और ये भी बताना कि क्या आपको 1TB storage चाहिए अपने और किसी phone में या फिर Apple के phone में तो आज के लिए इतना ही मैं ऐसे ही topics पर वीडियोज लाता रहता हूँ जो की related होते है economy, world, relations, science, defense, tech और ऐसे ही अलग-अलग topics पर और दिन के total तीन वीडियोज आपको मिलते रहेगे तो इसके लिए इस channel को subscribe जरूर करना और मिलते हैं ऐसे ही अगले interesting वीडियो में तो goodbye and see you in next video